Hello students, welcome back to Organise Knowledge channel. और आज की इस वीडियो में बच्चों हम डिस्कस करेंगे worksheet number 16 for class 8 विज्ञान की बच्चों ये वर्कशीट है जो आपके लिए 25 नवंबर 2020 के लिए शेड्यूल की गई है। आज की वर्कशीट में बच्चों हम धातु एवं अधातु इनके गुणों की जो है तुलना करेंगे। तो अब तक हमने धातुओं और अधातुओं के बारे में बहुत कुछ जाना। तो बच्चों हमने प्रीवियस worksheets में धातुओं के अधातुओं के गुणों के बारे में, उनकी रासायनिक गुण क्या होते हैं उनके बारे में जाना। आज हम धातु और अधातु के भौतिक गुणों की तुलना करते हुए उन सब की क्या करेंगे, पुनरावृत्ति करेंगे यानी रिवीजन करेंगे। अब देखिए आज इस वर्कशीट में हम धातु और अधातुओं की तुलना करेंगे। गुण, पहला गुण क्या है, दिखावट। अब धातुएं कैसी होती हैं, धातुएं चमकीली या चमकदार होती हैं, जैसे कि सोना है, चांदी है। लेकिन जो अधातु होती हैं वो निष्प्रभ, मलिन या चमकदार नहीं होती। ठीक है, अधातुएं जैसे हाइड्रोजन गैस है या सल्फर है बेटा, कार्बन है, तो ये कैसे होते हैं, ये चमकदार नहीं होते। केवल आयोडीन एक ऐसी अधातु है, ये अपवाद है जो कि चमकदार होती है। नेक्स्ट देखिए अवस्था। तो सभी धातुएं जो हैं वो सामान्य ताप पर कैसी होती हैं, सामान्य ताप पर वो ठोस होती हैं सभी धातुएं, जैसे सोना, चांदी, लोहा, ठीक है, ये सारी कैसी हैं, ये सामान्य ताप पर ठोस अवस्था में होती हैं। परंतु पारा, पारा यानी जैसे मरकरी जो कि थर्मोमीटर में भरा हुआ होता है, वो कमरे के तापमान पर भी कैस अवस्था में होता है, तरल अवस्था में पाया जाता है, जिसका उपयोग थर्मोमीटर में होता है। ठीक है, तो बेटा कमरे के ताप पर आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाएगा कि कमरे के तापमान पर ऐसी कौन सी धातु है जो तरल अवस्था में पाई जाती है, तो वो जो है कौन सी होती है, पारा या मरकरी। लेकिन जो अधातुएं हैं वो ठोस, द्रव और गैस तीनों अवस्थाओं में पाई जाती हैं। जैसे आयोडीन ठोस होता है, ठीक है, द्रव बेटा जैसे ब्रोमीन वो द्रव अवस्था में होती है, और हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन गैस अवस्था में होती हैं। तो ये अलग अलग एग्जाम्पल जो है होते हैं। नेक्स्ट देखिए कठोरता। सभी बच्चे जानते हैं कि जो धातुएं होती हैं वो अधिकतर कठोर होती हैं। जैसे बार बार हम एग्जाम्पल ले रहे हैं सोना, चांदी, लोहे का, लेकिन सोडियम और पोटाशियम और लेड ये धातुएं ऐसी हैं, ठीक है, जो कि इतनी ज़्यादा ठोस नहीं होती। और सोडियम और पोटाशियम बेटा ये तो इतनी मुलायम होती हैं, नरम होती हैं कि इनको आसानी से चाकू से काटा जा सकता है, सोडियम और पोटाशियम को। और ये जो धातुएं होती हैं, अधातुएं जो होती हैं वो नरम होती हैं, भंगुर होती हैं।
नरम तो आप समझ गए हैं, लेकिन ये भंगुर क्या होता है कि जब हम इनको हथौड़े से पीटते हैं तो ये जो है बिखर जाती हैं, ठीक है, क्या हो जाती हैं, ये बिखर जाती हैं, जिसको हम भंगुर कहते हैं। नेक्स्ट देखिए अधातुवर्धनीयता। तो बेटा अधातुवर्धनीयता क्या होती है, धातुओं को हम पीटकर शीट में परिवर्तित कर सकते हैं, ठीक है, यानी चादर में परिवर्तित किया जा सकता है। लेकिन जो अधातुएं होती हैं वो नरम होती हैं, हमने अभी ऊपर पढ़ा ना, ये नरम होती हैं, तो ये चोट करने के कारण क्या होता है, बिखर जाती हैं, इसलिए ये अधातुवर्धनीय नहीं होती हैं, ठीक है। तो क्या होगा, ये इसलिए अधातुवर्धनीय नहीं होती हैं। नेक्स्ट देखिए तन्यता। तन्य का मतलब क्या होता है, तारों में परिवर्तित करना, यानी धातुओं को खींचकर तारों में परिवर्तित किया जा सकता है। और सामान्यतः सभी धातुएं कैसी होती हैं, तन्य होती हैं, यानी उनको तारों में बदला जा सकता है। लेकिन जो अधातुएं होती हैं उनमें तन्यता का गुण नहीं होता। चालकता, जो धातुएं होती हैं वो बेटा ऊष्मा और विद्युत की क्या होती हैं, सुचालक होती हैं, यानी जो धातुएं हैं वो अपने अंदर से ऊष्मा और विद्युत को प्रवाहित होने देती हैं, जिसके कारण वो विद्युत की सुचालक होती हैं। और जो अधातुएं हैं वो ऊष्मा और विद्युत की क्या होती है, ऊष्मा और विद्युत की कुचालक होती हैं, यानी वो अपने अंदर से ऊष्मा और विद्युत को प्रवाहित नहीं होने देती हैं, जिसके कारण वो कुचालक होती हैं। नेक्स्ट है ध्वनिक। अब देखिए आपने पहले भी पढ़ा है ना, ध्वनिक क्या होती हैं, यानी ध्वनि उत्पन्न करती हैं। तो जो धातुएं होती हैं ये ध्वनिक होती हैं, यानी ध्वनि उत्पन्न करती हैं, जिसकी वजह से घंटियां धातु की बनाई जाती हैं। तो जिसकी वजह से क्या होता है कि जो घंटियां हैं वो धातु की बनाई जाती हैं। नेक्स्ट है ये ध्वनिक नहीं होती, यानी जो अधातुएं हैं वो ध्वनिक नहीं होती, वो कोई भी ध्वनि उत्पन्न नहीं करती हैं। उदाहरण अब हम करेंगे धातुओं में जो उदाहरण है, देखिए लोहा, सोना, copper, aluminium, magnesium, silver, sodium, calcium, ये सभी उदाहरण किसके हैं, धातुओं के उदाहरण हैं। जबकि अधातुओं के carbon, oxygen, nitrogen, chlorine, sulphur, iodine, ये किसके उदाहरण हैं, ये जो है अधातुओं के उदाहरण हैं। अब हम करेंगे दो धातुओं के नाम लिखिए जिन्हें चाकू से काटा जा सकता है। तो बेटा दो धातुओं के नाम लिखने हैं जिन्हें चाकू से काटा जा सकता है। मैंने अभी अभी आपको बताया सोडियम और पोटाशियम दो धातुएं हैं जिनको चाकू से काटा जा सकता है। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर एक का उत्तर हो जाएगा। सोडियम, पोटेशियम दो धातुएं हैं जिनको चाकू से काटा जा सकता है। ये बहुत ही नरम और मुलायम होती हैं। नेक्स्ट देखिए, मंदिरों की घंटियां धातु की क्यों बनाई जाती हैं? ठीक है, तो देखिए यहाँ पे आंसर दिया गया है, मंदिरों की घंटियां धातु की बनाई जाती हैं क्योंकि ये धातु जो है वो क्या होती है, ध्वानिक होती हैं। तो आप यहीं से उत्तर लिखेंगे बेटे, ये ध्वानिक होती है, यानी क्या ध्वानिक होती है, धातु। तो ये को काट के आप धातु लिख लीजिए। धातु जो है, धातुएं, धातुएं क्या होती हैं, ध्वानिक होती हैं, जिसकी वजह से घंटियां धातु की बनाई जाती हैं। तो बस इतना ही आंसर लिखना है आपको, धातुएं ध्वानिक होती हैं जिसकी वजह से घंटियां धातु की बनाई जाती हैं। तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर दो का उत्तर। ठीक है, प्रश्न तीन करेंगे, अपने आसपास उपस्थित किन्हीं चार धातुओं और अधातुओं के नाम लिखने हैं। बहुत आसान है। तो अभी हमने ये एग्जाम्पल किए, तो ये एग्जाम्पल लिख लीजिए, कोई भी चार एग्जाम्पल लिख दीजिए, लोहा, सोना, कॉपर, एल्यूमिनियम, जो भी आपको लगता है आपको याद हो जाएगा। सिल्वर है, तो ये कोई भी चार एग्जाम्पल आप जो है यहाँ से उदाहरण लिख दीजिए, ये धातुओं के होंगे। और carbon, oxygen, nitrogen, chlorine, sulphur, iodine, इनमें से कोई चार नाम यहाँ से लिख दीजिए, ये अधातुओं के उदाहरण हो जाएंगे। अब हम करेंगे नेक्स्ट प्रश्न चार, धातुओं और अधातुओं में अंतर बताइए। तो बेटा आपको धातु और धातु में अंतर बताना है। अब देखिए ये सारे पॉइंट्स आपके अंतर के हैं, ठीक है, तो आपको जो है ये अंतर सारे बहुत ही जरूरी भी हैं ये आपके लिए। आपको लगेगा ये आंसर बहुत बड़ा है, लेकिन अब अंतर है, कंप्लीट आपसे पूछा गया है, तो ये सारे पॉइंट्स आपको देने होंगे, तो आप इसको जो है याद करेंगे, ठीक है। और इसमें बहुत सारी बातें आपको याद हो जाएंगी। तो बेटा ये पूरा ही आंसर आपका होगा आपका जो है अंतर का। तो क्वेश्चन नंबर चार का आंसर यहीं से होगा आपका, धातु और अधातु में अंतर। नेक्स्ट देखिए, एक ऐसी धातु का नाम बताइए जो कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में होती है। हमने किया, कौन सी होती है वो, पारा, ठीक है। पारा ऐसी धातु है जो कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में होती है, पारा या मरकरी। तो ये आप जो है यहाँ से लिख सकते हैं, ये पारा अथवा मरकरी जो है कमरे के ताप पर तरल अवस्था में होती है। तो यहाँ से लिख दीजिए तरल अवस्था में होता है। तो क्वेश्चन नंबर पाँच का उत्तर हो जाएगा ये, ठीक है। तो ये थी बच्चों आपकी आज की साइंस की वर्कशीट। I hope बेटा आपको वर्कशीट क्लियर है। कोई भी डाउट है आप कमेंट करके पूछ सकते हो। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर जरूर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। And thanks for watching, have a nice day. Okay.